हेलो फ्रेंड्स पिछले कई दिनों से हम लोग एर पॉलुशन के चर्चा करते हैं आपने भी देखा होगा न्यूज चानल्स में टीवी में न्यूस पेपर्स में शोशल मेडिया में हर जगे इस एर पॉलुशन की बात ही आजकल चल रही है हिल्थ हजाड्स बहुत है इस एर क्या होता है कैसे आप नापते हो कि कितना एर पॉलुटेड है आपके एरिया में तो एर कॉलिटी इंडेक्स आप देखो तो सिक्स काटेगरी में इसको बाटा गया है राइट फॉम 0 तिल 500 तो वन बाइवन सारी काटेगरी को मैं आप डिस्राइब करूंगा और आपको बत तो इसमें है गुड़ डाट यह आपके लिए बिल्कुल हिल्दी है यहां पर आपके आपका एर क्वालिटी डिग्रेट नहीं है आप यहां पर एक अच्छी लाइफ लीट कर सकते हो सेकंड काटेगरी जो कि यल्लो कलर्ड होता है यह होता है फिफ्टी तू हंड्रेड याट इस मॉड्रेट थोड़ा सा अनहिल्दी हो जाता है यहां पर एर पॉलिशन इस इस काटेगरी में जो लोग सी लेरली डिजीज हैं जिनको आस्थमाटिक अटाक्स आता रहता है बा सब्सक्राइब नहीं होगी वह इसली अपनी लाइफ लीट कर सकते हैं तीसरा काटेगरी जो कि और इस दिया गया है डाट इस अनहिल्दी फॉर सेंसिटिव पॉपलेशन अब यहां पर जो लोग सेंसिटिव हैं यहां पर मैं एक्यूट सीवियर आस्थमा की नहीं बात कर सब्सक्राइब जो सेंसिटिव हैं जो अलर्जिक हैं जिनको इस में लेटेशन होता रहता है या थोट इरिटेटेट रहता है नजल अलर्जी ऊती है इसक्रेजिशन में थीक से रह सकते हैं उन्हें कोई खास health hazard नहीं होने जा रहा है नमबर फोर जो कि red colored है this is unhealthy yes, यहाँ पे जो आपकी problem है, यहाँ पे यह general population जो कि well healthy population है उसे भी problem हो जाता है उन्हें भी यहाँ पे आप देखो तो health hazards को phase करना परता है, जैसे eyes से related allergic conjunctivitis हो सकता है नोट से allergic rhinitis है throat में आप देखो तो dryness होता है काफी and repeated episodes of cough होगा, barking cough भी हो सकता है chest में आप देखो तो कई तरीके की wheezing, bronchitis, asthmatic attacks यह सब आ सकता है heart से related proper भी हो सकता है skin allergies, खारिश दाने यह भी आ सकता है तो यह था आपको red reason, red के बाद आता है आपका purple reason purple reason vary करता है 200 to 300 purple reason होता है very unhealthy यहाँ पे इस condition में एक normal life lead करना जरा सा मुश्किल हो जाता है general population के लिए भी जो well healthy condition में कभी हुआ करते थे अगर air quality index इतना गिर जाता है 200 to 300 के बीच में आता है तो यहाँ उन्हें भी face करना पड़ेगा इन सारी समस्याओं को and last जो भी छठा काटेगरी है that is 300 to 500 maroon colored hazardous यहाँ पे red alert जारी हो जाना चाहिए हर वो city में, हर वो town में, हर वो village में जहाँ पे 300 से 500 का air quality index आगा है तो यहाँ पे एक normal life को आप lead नहीं कर सकते हो उमीद करता हूँ यह air quality index का scale मैंने clearly आपको आज बता दिया होगा understanding में कोई problem नहीं होई होगी पसंद आएगा तो ज़रूर लाइक करेंगे share कर देंगे subscribe नहीं किया तो कर दें क्योंकि आगे आने वाले सबे में कुछ और इसी तरीके के वीडियोज आएंगे आपके लिए जो काफी इंफॉर्मेटिव है thank you झाल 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 झाल